Suramere majjapammadakkhana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadakkhana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
sir अगर इजाजत हो तो मैं AJAY LJALWAN कुछ कहना चाहता हूँ।
बोल, हाँ, बोलिए सर, बोलिए सर, स्वागत है।
थैंक यू जी। जय भीम, नमो बुद्धाय सभी साथियों को। तो <clears throat> आज का कॉन्सेप्ट जो है डिस्क्राइब करने के लिए मैं सिर्फ ये बताना चाहूंगा कि देखिए, अगर मैं अकेला हूं तो मुझे हर कोई जो है ना दबोच सकता है, नोच सकता है, चाहे मैं कितनी ही हाहाकार करूं, चाहे कितनी ही आवाज लगाऊं, सब मुझे जो है ना नीचा कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी छोटी सी छोटी ताकत हो, चाहे ब्राह्मणवाद की ताकत हो, चाहे मेरे कोई भी हो। पर अगर हम अपने आप को समझें तो ये देखें कि हम जो है एक बहुत बड़ी विचारधारा के जो है वो उत्तराधिकारी हैं कि हमारे पास जो विचारधारा है वो एक <clears throat> इतनी बड़ी विचारधारा है कि उसके आगे कोई नहीं टिक सकता। इसी साथ, इसी संदर्भ के साथ मैं आपको वी द पीपल का कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूं। देखिए, दुनिया में दो चीजें हैं, एक है सच्चाई और एक है झूठ। तो जो सच्चाई है वो उसको कितना भी दबा लो, वो सच्चाई उभर के आएगी। सच्चाई हमारे साथ है। सच्चाई हमारे साथ इसलिए है क्योंकि वो जो है बुद्ध के बताए हुए सम्यक ज्ञान के ऊपर है। हम लोग जो है किसी के अंदर भेदभाव नहीं करते, किसी मनुष्य को छोटा नहीं कहते, किसी मनुष्य को बड़ा नहीं कहते, सब लोगों को समान बताते हैं। इसलिए चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे वो समण हो, चाहे वो क्षत्रिय हो, चाहे वो वैश्य हो, वो सभी के पास एक अधिकार है। हम उन सभी का स्वागत करते हैं। किसी को ये नहीं बोलते कि तू अछूत है, कि तू क्योंकि इस परिवार में जन्म लिया है, तू पुजारी बनने के लायक नहीं है। हम लोग इस चीज को नकारते हैं। हम लोग कहते हैं कि जो भी व्यक्ति अगर मनुष्य के रूप में जन्म लिया है तो उसमें कौशल है, उसमें बुद्धि है, उसमें सच को जानने की चेतना है। हम उसको बढ़ावा देते हैं। अगर कोई ब्राह्मण या कोई क्षत्रिय ये समझे कि हम लोग के उसका बुराई कर रहे हैं, हम बुराई किसी की नहीं करते, हम सबको साथ बुलाते हैं, हम सबको कहते हैं भाई तुम भी हमारे बराबर हो और हम भी तुम्हारे बराबर हैं। हम हिंदुस्तान, हम भारत का विकास चाहते हैं, हम चाहते हैं कि भारत का विकास हो। भारत का विकास तभी हो सकता है जब हर व्यक्ति को अपनी इच्छा अनुसार कार्य करने की इजाजत मिले। अब देखिए, ये मैं अपने विचार से नहीं कह रहा, ये आप अपनी खुद हिस्ट्री से समझ सकते हैं कि जब तक हर व्यक्ति को अपनी इच्छा अनुसार काम करने का, अपनी इच्छा अनुसार शादी करने का, अपनी इच्छा अनुसार जो भी पद प्राप्त करने का जो अवसर प्राप्त था, तब तक भारत एक महाभारत बन के रहा। उसने अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ईरान, बांग्लादेश, बर्मा, हर जगह के ऊपर एक बहुत बड़ा जो है इकट्ठ पैदा किया मौर्य साम्राज्य के रूप में। पर जब यह विचार आया कि आप इस लायक नहीं हो, आप ये काम नहीं कर सकते। अब जब मैं खुद अपने हिसाब से बताता हूँ कि जब मैं कभी किसी गांव में जाता था या कहीं जाता था तो बोलता था, भाई तू किस जात का है, चमार का है, भंगी का है, या कोई और जाति का है, तो वो आपको अपने आप नीचा कर देते थे। जब आपके दिमाग में यह बात जमा दी जाती है कि आप किसी लायक नहीं हो, तो आप कोई काम कर ही नहीं सकते। यही सबसे बड़ी समस्या है भारत की। भारत को मैंने छोड़ा इसलिए नहीं कि भारत में कोई कमी थी, भारत में सिर्फ यह कमी थी कि वो जो लायक इंसान है, जो आदमी काम कर सकता है, उसको काम करने नहीं देते। क्यों? क्योंकि जो लोग ऊपर ब्राह्मणवाद और मनुवाद की श्रेणी के अंदर हैं, बैठे हैं, वो बिना पैसा, बिना काम किए सबका शोषण करते हैं और पैसा कमाते हैं। अगर आप सभी लोग उसी ब्राह्मणवाद और उसी मनुवाद के चक्कर में रहना चाहते हैं तो वो आपकी इच्छा है, उसके अंदर मैं कुछ नहीं कह सकता। पर ये जरूर बता बता दूँगा कि आप जब तक अपनी क्षमता को नहीं समझेंगे, आप अपने आप, अपने आने वाले बच्चे, अपने आने वाली सभी पीढ़ियों को एक ऐसी जगह पहुँचा देंगे कि वो भीख मांगने लायक भी नहीं रहेंगे। मैं इसका जीता जागता उदाहरण हूँ। मुझे हमेशा दिमाग में रहता था कि भाई मैं जो है एक छोटी जाति से हूँ, मेरे बस में नहीं है जो बड़ी जाति वाले लोग कर सकते हैं। पर आप सभी लोगों को समझना चाहिए, अगर आप अपने बच्चों के दिमाग में ये जातिवाद डाल देते हैं तो वो बच्चे चाहे कितने ही प्रतिभाशाली हों, वो बेचारे कितनी भी मेहनत करें, पर वो कभी आगे नहीं बढ़ पाएँगे। क्यों? क्योंकि उनके अंदर ये विचार है, ये विचार है कि उनकी प्रतिभा वो ब्राह्मणवादियों के बराबर नहीं पहुँच सकती। क्यों नहीं पहुँच सकती? क्योंकि ना तो उनके पास रिसोर्सेज है, ना उनके पास नेटवर्किंग है।
क्यों? क्योंकि जैसे ही वो किसी भी जगह पे अप्लाई करते हैं, सिर्फ उनके नाम से यह पता लग जाता है कि भाई इसको नीचे धक्का मारना है। मैं अपनी बात बता सकता हूं कि मैंने हर दुनिया के हर कोने में काम किया है, हर दुनिया के हर कोने में पढ़ाई की है। मैंने अफ्रीका में काम किया है, मैंने यूरोप में काम किया है, मैंने हिंदुस्तान में काम किया है, मैंने अमेरिका में काम किया है। पर मुझे ये पता लगा है कि हिंदुस्तान का जो, जो भारत का जो एक सिस्टम है, वो सिस्टम आप लोगों को नीचे गिराता है। और आप लोगों को नीचे इसलिए नहीं गिराता कि आप लोग भारत के उस सिस्टम को जो है सिर्फ क्या है मानते हो। वो जो भारत का जो सिस्टम है, जो मनुवाद ने बना रखा है, वो आप अपने बच्चों को दे देते हो, बच्चे कभी नहीं उसके अंदर पनप पाएंगे। ये जो प्लेटफॉर्म है वो एक प्लेटफॉर्म है, वो आपको ये दिखाता है कि आप में और किसी ब्राह्मण में कोई फर्क नहीं है। आप लोग, जैसे कि मैंने जितने भी टेस्ट दिए हैं, जितने भी एग्जाम दिए हैं, वो सब हम आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि हम जैसे बच्चों को वो सारी सुविधाएं दे सकें। पर हम सुविधा नहीं दे पाते। क्यों? क्योंकि घर में निकलते ही आप चाहे रोड पे जाओ, चाहे आप गांव में जाओ, आप चाहे समाज में जाओ, बच्चे के दिमाग में ये, ये आ जाता है कि तू किस परिवार से है। वो एक सबसे बड़ी दिक्कत है। वो दिक्कत मनुवाद में नहीं है, वो दिक्कत इसमें है कि आप लोग अपने बच्चों को नीचे गिराते हो। आप लोग बैठे हुए हो, बड़ी-बड़ी बातें करते हो, पर अपने बच्चों को ये कभी नहीं बताते कि भाई जो लोग ब्राह्मणवाद को मानते हैं वो झूठे हैं, उनके वेद झूठे हैं।
उनके जितने भी दर्शन हैं, अब क्योंकि मैं मनोवैज्ञानिक हूं, मैंने जितनी भी टेस्ट किए हैं, मैंने जितनी भी रिसर्च की है, मुझे पता लगा है कि जो असली दर्शन है, जिससे असली इलाज होता है, जो असली साइंस है, वो मात्र और एकमात्र बुद्ध के पास है। वो जो शास्त्र है वो हमारा है। अगर आप बच्चों को ये बताएं कि जो हमारा शास्त्र है वो सच्चाई के ऊपर है, बच्चों को सिर्फ बुद्ध की एक बात बताएं कि तुम हमारा मत विश्वास करो पर अपना विश्वास करो। बुद्ध के रास्ते बताओ, बुद्ध के जो है panchseela बताओ, बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग बताओ, तो हमें पता लगता है कि हम जो हैं हम साइंटिफिक हैं। बुद्ध ने जितने भी विचार बताए थे वो दुनिया की मैंने सारी पढ़ाई कर ली है, जितनी भी पढ़ाई हो सकती है मैंने हर कोशिश में जो है पढ़ाई करके टेस्ट करके खुद देखा है कि वो बुद्ध से ज्यादा कुछ नहीं है। बुद्ध का रास्ता एक एक सम्यक समज्ञान है। उस ज्ञान के प्रति अगर बच्चों में अगर हम ये चेतना ला सकते हैं, अगर ये अवेयरनेस ला सकते हैं, तो हमारे उत्तराधिकारी जो हमारा भारत है वो दुनिया में सर्वोत्तम होगा। जो हमने प्रगति की है उसके आगे कुछ नहीं है। देखिए, दो तरह की चीजें हैं। एक चीज होती है कि जो है हम देखते हैं कि भाई मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास बंगला है, मेरे पास दुकान है, मेरे पास पैसा है, एक ये चीज होती है। दूसरी चीज होती है जो असली है, जिसको कहते हैं विचार। अगर हमारा विचार सच्चा है, अगर हमारा ज्ञान सच्चा है, तो सच्चाई आपको कितनी बार भी आप टेस्ट करो, कितनी बार भी आप उस सच्चाई को पूछो, तो आपको वो जवाब वही मिलेगा। तो वो जो ज्ञान की जो सच्चाई है वो हम लोगों के पास है। वो जो ज्ञान की सच्चाई है वो जो है मनुवाद छुपाता है। मनुवाद छुपाता इसलिए है कि वो चाहता है कि वो अपने बच्चों को, आने वाले बच्चों को वो अपना इस्तेमाल सामान देता रहे। पर अगर हमारे जो देखिए कबीर, रविदास, चरवाक, चरक, सुश्रुता, आप आर्यभट्ट, जिस किसी भी वैज्ञानिक का, जिस किसी भी अगर आप हिंदुस्तान में जो तरक्की करने वाला आदमी है उसका नाम लो तो वो सिर्फ बुद्धा के जो है बताए हुए मार्ग के ऊपर ही चला है। कोई भी ब्राह्मण, कोई भी जो मनुवाद वादी है, वो कभी भी इस रास्ते पे बेटा कभी भी इस रास्ते के ऊपर ऐसा तरक्की नहीं किया है कि जो हमें एक एक नया विचार दे सके। तो ये बात कहते हुए अब मैं इस प्लेटफॉर्म पे आता हूँ। देखिए देखिए हमारे पास ज्ञान तो बहुत है, हमारे पास जानकारी भी बहुत है, पर हमारी जानकारी और हमारे ज्ञान में सिर्फ दिक्कत ये है कि हम लोग बोलते नहीं हैं, हम लोग बताते नहीं हैं, हम लोग सच का साथ देते नहीं हैं, हम लोग अकेले पड़े रहते हैं, हम लोग कभी भी एक दूसरे की जानकारी नहीं करते हैं। जब ये एकमात्र प्लेटफॉर्म है, ये एकमात्र जो एक आपको क्या बता सकते हैं कि मंदिर है जो बना हुआ है, जो आपको अपनी सच्चाई की तरफ अग्रसर करता है। और सच्चाई की तरफ अग्रसर इसलिए करता है कि आप इसको सवाल करें, आप इसके अंदर जवाब करें, जितने सवाल कर सकते हैं आप करो, आपको सवाल करने से कोई नहीं रोकता। अगर आप किसी रिलीजन, क्योंकि मैं तो देखो हिंदू भी बन चुका हूं, मैं ईसाई भी बन चुका हूं, मैं जो है सिख धर्म के अंदर के अंदर भी मैंने सारी वो करी है, और मैं मुसलमान के सारे जो है वो किताबें पढ़ चुका हूँ, मैं यहूदियों की किताबें पढ़ चुका हूँ। पर सिर्फ जब आप धर्म की बात करते हैं, रिलीजन की बात करते हैं, तो हमेशा आपको सवाल करने से मना किया जाता है। सिर्फ एक हमारा जो एक मार्ग है वो आपको कहता है कि आप सवाल करो, आप पूछो। अगर आपके सवाल ये बताएंगे कि जो हम कह रहे हैं वो गलत है, तो हम बदलेंगे। हम हम सच्चाई की ओर अग्रसर हैं। और मैं यही कहना चाहूंगा कि दुनिया में चाहे कुछ भी हो, सच्चाई से बढ़कर कुछ नहीं होता। सच्चाई हमेशा रहती है, क्योंकि सच्चाई हमेशा रहती है वो उसकी हमेशा जीत होती है। तो हम लोग सच्चाई के मार्ग के ऊपर हैं, हम लोग एक ऐसे मार्ग के ऊपर हैं, सिर्फ हमें अपने बच्चों को विश्वास दिलाना है, हमें संगठित होना है, हमें एकमात्र सब लोगों को इकट्ठा होके बोलना है कि हम लोग सवाल करें, हम लोग पूछें, और हम लोग जैसे ही इकट्ठा होंगे, हम लोग जैसे ही सवाल करेंगे, हम लोगों की विजय निश्चित है। अब ये एक प्लेटफॉर्म ऐसा है, इसके मुकाबले में आपको कभी जो है, कम से कम अपने जीवन भर में मैंने ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं देखा जो आपको कहता है कि आप सवाल करो। जहां आपको सवाल करने की छूट है, आप उस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करो। और आपको अगर ये लगता है कि आपको यहाँ पे छूट है, आपको बोलने की छूट है, तो मेरी आपसे विनती है कि आप उस सच्चाई को सब दुनिया के सामने लेके आओ, क्योंकि इसमें सिर्फ आपका विकास नहीं है, आपके आने वाली हर पीढ़ी का विकास है। क्योंकि अब देखो, ज्ञान बांटने के लिए तो मैं कहने के बहुत सारी बातें कह सकता हूं, पर मोटी-मोटी बात ये कहना चाहता हूं कि आप खुद हर बात को अपने दिमाग से सोचो, अपना दिमाग लगाओ। अगर आप दिमाग नहीं लगा सकते तो भाई अपने जो है पति या पत्नी या बच्चों का दिमाग लगवाओ और पूछो कि भैया मेरे पास क्या रास्ता है, किस रास्ते पे जाना चाहिए। अगर आप अपने आप को किसी ब्राह्मण, किसी यहूदी, किसी ईसाई, किसी मुस्लिम से कम समझते हो तो दिमाग लगाओ कहाँ है दिक्कत, और उसका समाधान आपको इस प्लेटफॉर्म में मिलेगा। मैं ये आपसे फिर विनती करूंगा कि आप जुड़ो, आप पूछो सवाल। जितना आप सवाल पूछोगे उतना तरक्की करोगे। इसी एक विचार के साथ मैं आपसे ये कहता हूं कि भाई आप यहाँ पे जो भी बात सुनते हो उसका विश्वास मत करो, अपना दिमाग लगाओ कि ये सच है या सच नहीं है। मेरा सिर्फ एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप सच का साथ दो। अगर जब तक आप सच के साथ हो, आपको दुनिया की कोई ताकत नहीं हरा सकती, चाहे वो न्यूक्लियर बॉम्ब हो, चाहे दुनिया की कुछ भी हो। जब तक आप सच के साथ हो, आप हमेशा विजयी रहोगे। जब तक आप मेहनत करते हो, जब तक आप अच्छे कर्म करते हो, आपको कोई दुनिया की ताकत हरा नहीं सकती। इसी विश्वास के साथ, क्योंकि ये मेरा अपना अनुभव है, ये मेरा अपना अपना अनुभव इसलिए है कि मैं गांव में पैदा हुआ था, मेरे पास कुछ नहीं था। मेरे पिताजी ने मेहनत की, मेरे दादा ने मेहनत की, मैंने पूड़ों का व्यापार किया, मैंने जो है जो है पशु का व्यापार किया, मैं जो है बैलगाड़ी पे बैठा, मैं घोड़ा गाड़ी जो जो है ऊंट गाड़ी पे बैठा, मैं सब जगह पे जाके व्यापार किया। मैंने जो है हर तरह से देखा कि मेरा परिवार किस किस परिस्थितियों में मेहनत करता था, और जो सच्चाई के साथ मेहनत करता है उसकी हमेशा विजय होती है। आप चाहे कितने भी धर्म पढ़ लो, चाहे कितने भी ग्रंथ पढ़ लो, चाहे कितनी भी बातें कर लो, बातों का कोई दुनिया के अंदर उत्तर नहीं है। बातें झूठ हो सकती हैं, पर आपकी मेहनत कभी झूठ नहीं होगी। आप चाहे झाड़ू लगाओ, मैं चाहे जो है बर्तन धोऊं, चाहे झाड़ू लगाऊं, चाहे कुछ करूं, जब तक मैं मेहनत कर रहा हूं मुझे उस मेहनत का परिणाम मिलेगा। तो मुझे पता है मेरे इस परिवार के अंदर, मेरे इस परिवार जिसके अंदर मैं बैठा हुआ हूँ, बात करता हूँ लोगों के साथ, हर व्यक्ति, हर आदमी, हर औरत, हर बच्चा मेहनत करने वाला है। हर ने जो है जितने भी काम हो सकते हैं वो सारे काम कर रखे हैं। तो उसको अगर मैं दिमाग में लगाता हूं तो भाई इकट्ठे हो जाओ, एक दूसरे को जोड़ो, आप लोगों की जो शक्ति है, आप जो लोगों के साथ जो सच है, वो जो है आपको दुनिया के अंदर हर प्रकार की विजय प्राप्त कर देगा। सिर्फ एकमात्र बात है, भाई इकट्ठे हो जाओ, क्योंकि जब तक आप अकेले रहोगे आपका शोषण होता रहेगा। आपको शोषण अभी नहीं हुआ, पिताजी, दादाजी, परदादाजी, हर टाइम पे आपका शोषण होता रहा है। सिर्फ अगर आप अपने शोषण को रोकना चाहते हो तो भाई इस प्लेटफॉर्म में जितनी ताकत लगा सकते हो वो लगा दो। मेरी आप लोगों से हाथ जोड़ के इतनी ही विनती है, देखो मुझे अपने लिए कुछ नहीं मिलेगा, पर अगर आप भाई और बहन मजबूत होते हो तो मुझे ये पता है कि मेरे आने वाली पीढ़ी और मेरे उसके बाद वाली पीढ़ी इतनी मजबूत हो जाएगी कि कोई उनको धोखा नहीं दे सकेगा। तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर इतनी ही विनम्र विनती करता हूं कि आज डॉक्टर Ambedkar, भीमराव Ambedkar ने ऐसा संविधान आपको दे रखा है कि उसकी रक्षा कर लो, कि आप लोग एकजुट हो जाओ, अपने भाई, अपने बहन, अपने परिवार, अपनी एक एक जितने भी लोग हैं उनके साथ जो है भेदभाव मिटाओ और उनको इकट्ठा करो। आप जब अपने परिवार को इकट्ठा करोगे तो आपका समाज इकट्ठा हो जाएगा, आपका समाज इकट्ठा हो जाएगा तो मेरा भला हो जाएगा। इसी बात के साथ आप सभी को जय भीम, नमो बुद्धाय।
बहुत बहुत साधु जलवान साहब, बहुत
बहुत बहुत बहुत
बहुत
बहुत
बहुत बहुत साधुवाद आपका जलवान जी।
बहुत साधुवाद सर, बहुत बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधुवाद आपका जलवान जी।
साधु साधु साधु।
साधु साधु साधु।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.